हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel educational Adda. दोस्तों, हम लोग एनसीईआरटी बेस्ड एमसीक्यू को practice set के माध्यम से देख रहे थे, जिसमें अब तक हम लोगों ने टोटल बासठ सेट को देख लिया है। आज के सेट में हम लोग सेट नंबर तिरसठ को डिस्कस करेंगे। अगर आपने हमारी पहले की वीडियोज़ को नहीं देखा है उसे देख लीजिएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी आने वाली सारी महत्वपूर्ण वीडियोज़ आप तक सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। आज के सेट का पहला प्रश्न है, किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से दिखाई देती है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये बीपीएससी में पूछी गई हुई क्वेश्चन है, आगे आने वाले एग्जाम में भी देखने को मिल सकता है, तो इसलिए इसको अच्छे से आप लोग याद रखिएगा। अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उत्तर वैदिक काल में दिखाई देने लग गई थी, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बात करें ऋग वैदिक काल की, तो उसमें जाति व्यवस्था लचीली थी, जन्म के बजाय व्यवसाय के आधार पर जाति को निर्धारित किया जाता था, जबकि उत्तर वैदिक काल में जन्म मुख्य मापदंड बन गया जाति को निर्धारित करने का, जिसमें जाति व्यवस्था कठोर भी हो गई और जाति जन्म के आधार पर निर्धारित होने लग गया। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए। एक तरफ बुद्ध के जीवन काल का घटनाएं हैं, दूसरी तरफ उससे संबंधित प्रतीक चिन्ह है। तो चलिए मिलाते हैं। पहला है बुद्ध का जन्म, इसका प्रतीक चिन्ह कमल है। दूसरा है गृह त्याग, गृह त्याग उन्होंने घोड़े पर किया था जिसका प्रतीक चिन्ह घोड़ा है। मृत्यु के बाद उनके शरीर को दफनाया गया और उसके ऊपर स्तूप का निर्माण किया गया, तो उनके मृत्यु का प्रतीक चिन्ह स्तूप है। और ज्ञान की प्राप्ति उनको पीपल के वृक्ष के नीचे हुई थी, जिसे हम लोग अभी बोधि वृक्ष के नाम से जानते हैं। तो ज्ञान की प्राप्ति का प्रतीक चिन्ह बोधि वृक्ष है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा बी, सी, डी और ए, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सिकंदर के भारत आक्रमण के समय मगध पर किस वंश और राजा का शासन था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। दोस्तों सिकंदर के भारत आक्रमण के समय मगध पर नंद वंश का शासक था, शासन था और उसका राजा था घनानंद। इसका अंतिम राजा घनानंद था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। दोस्तों सिकंदर भारत पर 326 ईसा पूर्व में आक्रमण किया था और झेलम नदी पर, झेलम नदी के किनारे पोरस नामक राजा से उनका सामना हुआ, जिसमें पोरस की हार हुई और सिकंदर का जीत हुआ था। फिर उन्होंने कुछ छोटे-छोटे राज्यों को जीता और फिर मगध पर आक्रमण करने के लिए आगे बढ़ा, लेकिन उसकी सैनिक इतना थक चुका था कि वो ब्यास नदी को पार करने से मना कर दिया। और उस समय अफवाह भी उड़ा था कि ब्यास नदी को पार करने वाले को बीमारी हो जाएगा, क्योंकि ब्यास नदी में कुछ बीमारियां फैली हुई है। तो इस वजह से भी उसका सैनिक भारत आने से मना कर दिया, जिसकी वजह से सिकंदर को वापस लौटना पड़ा। सौ तेईस ईस्वी में बेबीलोन में उसकी मृत्यु हो गई। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नटराज की प्रसिद्ध मूर्ति का संबंध किस काल से है? दोस्तों नटराज की प्रसिद्ध मूर्ति का संबंध चोल काल से। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चोल काल नौसेना के लिए भी प्रसिद्ध है। दोस्तों चोल काल में जो मूर्तियां का निर्माण किया जाता था वह लॉस्ट वैक्स तकनीक के द्वारा बनाया जाता था। लॉस्ट वैक्स तकनीक क्या होता है? तो उसमें मोम से बनी हुई आकृति होती है, मोम से बना हुआ पैटर्न होता है और उस पर कोई पिघली हुई धातु को जब डाला जाता है तो वो धातु उस मूर्ति का आकार ले लेता है। फिर बाद में उस मोम को पिघलाकर निकाल लिया जाता है और मूर्ति बच जाता है। तो ये होता है लॉस्ट वैक्स तकनीक, जिससे नटराज की प्रतिमा मूर्ति को बनाया जाता था चोल काल में। ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए है। अगला प्रश्न है, किस राजवंश का संबंध संगम युग से नहीं है? दोस्तों संगम युग से तीन वंश का संबंध है, तीन राजवंश का संबंध है, वो है चोल, चेर और पांड्य, जबकि पल्लव वंश का संबंध संगम युग से नहीं है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। दोस्तों चोल का जो राजकीय प्रतीक चिन्ह था वो बाघ था, चेर का धनुष था और पांड्य का मछली था। प्रतीक चिन्ह पूछता है तो ये आप याद रखिएगा। संगम युग तीन तीसरी सदी ईसा पूर्व से लेकर तीसरी सदी ईस्वी तक, यानी तीसरी तीसरी ईस्वी तक, तीन सौ ईस्वी तक रही थी, चली थी। ठीक है, अगला प्रश्न है, मुगलों और मराठों के बीच संघर्ष किसके राज्यकाल में आरंभ हुआ था? तो दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, भोसले के राज्यकाल में। इसकी स्थापना 1577 ईस्वी में मलिक अंबर के एक प्रमुख सेना नायक मालोजी भोसले के द्वारा किया गया था और शिवाजी इसी राजवंश से संबंधित थे। दोस्तों शिवाजी ने 1680 ईस्वी में औरंगजेब के शासनकाल में वहाँ पे आक्रमण किया मुगलों पर और मुगल और मराठों के बीच संघर्ष का आरंभ किया था, शुरुआत किया था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मुगल काल में मदद मास का संबंध किससे था? दोस्तों मदद मास का संबंध विद्वानों को दी जाने वाली राजस्व यानी कर मुक्त भूमि होता था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, विद्वानों को राजस्व मुक्त भूमि। अगला प्रश्न है, बंगाल काश्तकारी अधिनियम कब पारित हुआ था? तो दोस्तों बंगाल काश्तकारी अधिनियम यह अठारह सौ पचासी ईस्वी में लॉर्ड डफरीन के कार्यकाल में पारित हुआ था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। यह अधिनियम दोस्तों व्यापक किसान विद्रोह के जवाब और जमींदार और उनके अन्य किराएदारों के अधिकार का वर्णन करता था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ उनतीस से उनचालीस के बीच मजदूर आंदोलन के बंद पड़ने का कारण था। तो दोस्तों उन्नीस सौ उनतीस से उनचालीस के बीच मजदूर आंदोलन को बंद पड़ने का कारण ट्रेड यूनियन कांग्रेस का कई गुटों में विभाजन हो जाना था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ट्रेड यूनियन कांग्रेस का कई गुटों में विभाजन। अगला प्रश्न है, किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र का परिणाम बताया? दोस्तों अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र आउट्रम और टेलर ने कहा था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। टी आर होम्स की बात करें तो दोस्तों टी आर होम्स ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को सभ्यता और बर्बर लोगों का संघर्ष बताया, जिसमें सभ्य लोग उन्होंने अंग्रेज को कहा और बर्बर लोग भारतीय को बताया था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का नाम किसने दिया था? जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताइए। और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को सिपाही विद्रोह लॉर्ड कैनिंग ने कहा था, ठीक है, याद रखिएगा ये सारे फैक्ट्स। अगला प्रश्न है, बंगाल के विभाजन की योजना प्रभावित हुई थी, यानी ये कब लागू हुआ था दोस्तों? बंगाल विभाजन कब हुआ था? तो 16 अक्टूबर 1905 ईस्वी को यह लागू हो गया था। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। लेकिन घोषणा कब हुई थी? तो दोस्तों घोषणा हुई थी 19 जुलाई 1905 ईस्वी को और उस समय वाइसराय था लॉर्ड कर्जन, ठीक है, लॉर्ड कर्जन के समय में बंगाल विभाजन पूर्वी बंगाल और पश्चिमी बंगाल में विभाजित हो गया था। अगला प्रश्न है, कांग्रेस की 1907 में हुई सूरत अधिवेशन के अध्यक्ष थे। दोस्तों सूरत अधिवेशन 1907 ईस्वी में हुई थी, जिसमें गरम दल और नरम दल में कांग्रेस बट गया था, यानी कांग्रेस का विभाजन हो गया था गरम दल और नरम दल में। और इस अधिवेशन की अध्यक्षता रास बिहारी घोष के द्वारा किया गया था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, रास बिहारी घोष। अगला प्रश्न है, अभ्युदय पत्र के संपादक थे। दोस्तों अभ्युदय पत्र के संपादक मदन मोहन मालवीय थे। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। 1907 ईस्वी में वसंत पंचमी के दिन मदन मोहन मालवीय ने अभ्युदय पत्र का संपादन किया था। दोस्तों इसका मूल तत्व जो था, यानी अभ्युदय पत्र का जो मूल तत्व था वो था स्वराज। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन भारतीय क्रांति की मां कही जाती है? किसे भारतीय क्रांति का मां कहा जाता है? तो वो है मैडम जी, मैडम भीखाजी कामा। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब मैडम भीखाजी कामा को भारतीय क्रांति की जननी क्यों कहा जाता है? तो दोस्तों इन्होंने जर्मनी के स्टॉटगार्ड में 22 अगस्त, कब? 22 अगस्त 1907 ईस्वी को अंतर्राष्ट्रीय सोशलिस्ट कांग्रेस में भारत का प्रथम तिरंगा लहराकर भारतीय क्रांति की शुरुआत की थी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मैडम भीखाजी कामा को भारतीय क्रांति की मां कहा जाता है। अगला प्रश्न है, लॉर्ड कर्जन के समय में भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम कब पारित किया गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, 1904 ईस्वी में लॉर्ड कर्जन के समय में भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम को पारित किया गया और इसका उद्देश्य था विश्वविद्यालयों में शिक्षा में सुधार लाना। अगला प्रश्न है, मुसलमानों में पश्चिमी शिक्षा के प्रचार के लिए अठारह ईस्वी में मुहम्मडन लिटरेटी लिट, अगला प्रश्न है, मुसलमानों में पश्चिमी शिक्षा के प्रचार के लिए अठारह ईस्वी में मुहम्मडन लिटरेरी सोसाइटी की स्थापना हुई थी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। कोलकाता में अठारह ईस्वी में कोलकाता में मोहम्मडन लिटरेरी सोसाइटी की स्थापना नवाब अब्दुल लतीफ़ के द्वारा किया गया था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वनों के संरक्षण एवं संवर्धन से संबंधित क्रिया कहलाती है। तो दोस्तों वनों के संरक्षण और संबंधन संवर्धन से संबंधित है सिल्वीकल्चर। कौन है? सिल्वीकल्चर। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। जबकि ओलेरीकल्चर में सब्जी का, जो सब्जी का अध्ययन होता है वो ओलेरीकल्चर में होता है। यहाँ पे गलती से मेरी कल्चर दे दिया गया है, तो यहाँ पे आप सेरीकल्चर इसको बना लीजिएगा, सेरीकल्चर। ठीक है, सेरीकल्चर में रेशम के पालन का जो होता है वो अध्ययन किया जाता है और मोरी कल्चर में समुद्री मछली और समुद्री जल के संवर्धन का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से कुल स्थिरीकृत कार्बन डाइऑक्साइड का लगभग आधा भाग पृथ्वी पर कौन स्थिरीकृत करता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, शैवाल। शैवाल के द्वारा दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड का प्रकाश संश्लेषण के रूप में यूज किया जाता है और तत्काल वातावरण में घुलनशील ऑक्सीजन के लेवल को बढ़ाया जाता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। कार्बन डाइऑक्साइड स्थिरता का अर्थ क्या होता है? तो दोस्तों इसका अर्थ होता है जीवित जीवों द्वारा अकार्बनिक कार्बन का कार्बनिक कार्बन के रूप में रूपांतरित करना। अगला प्रश्न है, किसी परिपथ में विद्युत धारा के प्रवाह की दिशा को दर्शाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, गैल्वेनोमीटर के द्वारा विद्युत धारा के प्रवाह की दिशा को दर्शाया जाता है। दोस्तों गैल्वेनोमीटर का एसआई मात्रक क्या होता है? तो इसका एसआई मात्रक होता है एम्पियर प्रति डिवीजन, जबकि अमीटर से धारा मापते हैं और इसका एसआई मात्रक एम्पियर होता है। वोल्ट मीटर से विद्युत विभव को मापा जाता है। अगला प्रश्न है, समतल दर्पण द्वारा बनने वाला प्रतिबिंब होता है। दोस्तों समतल द्वारा बनने, समतल दर्पण द्वारा बनने वाला प्रतिबिंब आभासी, सीधा और वस्तु के बराबर होता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मानव जनित पर्यावरणीय प्रदूषण कहलाते हैं। तो मानव जनित पर्यावरणीय प्रदूषण एंथ्रोपोजेनिक कहलाते हैं। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, एंथ्रोपोजेनिक। परजीवी क्या होता है दोस्तों? तो दूसरे जीव पर निर्भर रहने वाला जीव को परजीवी कहते हैं। और प्रतिजैवी किसको कहते हैं? तो प्रतिजैवी एंटीबायोटिक जिसे कहते हैं, वो जीवों को या तो मार देता है या फिर उसके विकास को रोक देता है। जबकि ह्यूमेलिन जो है एक इंसुलिन हार्मोन है। ठीक है, अगला प्रश्न है, अधातुओं के गुणधर्म के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सामान्यतः सत्य नहीं है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा चालन। दोस्तों अधातु में चालन नहीं होता है क्योंकि इसमें धातु के तरह मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दूरदृष्टि दोष में प्रतिबिंब निम्नलिखित में से कहाँ पर बनता है? दोस्तों दूरदृष्टि दोष में प्रतिबिंब रेटिना के पीछे बनता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा रेटिना के पीछे, जबकि निकट दृष्टि दोष में रेटिना के आगे बनता है और स्वस्थ स्वस्थ नेत्र में यानी कि जो नेत्र खराब नहीं है उसमें रेटिना पर बनता है। अगला प्रश्न है, इनमें से किन भौतिक राशियों को व्यक्त करने के लिए केवल परिमाप की आवश्यकता होती है? दोस्तों केवल परिमाप की आवश्यकता अदिश राशि को बताने के लिए होती है और विद्युत धारा एक अदिश राशि है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा विद्युत धारा। इसके अलावा समय, तापमान, द्रव्यमान, गति ये सब अदिश राशि है, जबकि संवेग, त्वरण, चुंबकीय क्षेत्र, वेग, बल, विस्थापन, कोणीय वेग, रेखीय वेग ये सभी जो है वो सदिश राशि है। अगला प्रश्न है, तापमान का एसआई मात्रक है। दोस्तों तापमान का एसआई मात्रक केल्विन होता है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सेल्सियस और फ़ारेनहाइट से भी तापमान को मापा जाता है, लेकिन तापमान का एसआई मात्रक पूछा है इसलिए केल्विन इसका सही आंसर होगा। जूल का एसआई जूल जो है दोस्तों यह ऊर्जा, कार्य और ऊर्जा को का मात्रक होता है जूल। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन रक्त का थक्का जमाने के लिए उत्तरदायी है? तो दोस्तों रक्त का थक्का जमाने के लिए विटामिन के उत्तरदायी होता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगर कहीं कट फट जाता है तो एक मिनट के अंदर अंदर जो ब्लड जम जाता है वो विटामिन के की वजह से ही जमता है। और दोस्तों विटामिन के का रासायनिक नाम फाइलोक्विनोन है। विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है और विटामिन बी का थायमिन और विटामिन डी का टोकोफेरॉल। ठीक है, अगला प्रश्न है, शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड के अधिकांश भाग का परिवहन होता है। दोस्तों शरीर में जो कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन करता है वो करता है बाइकार्बोनेट के रूप में। किसके रूप में? बाइकार्बोनेट्स के रूप में। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। लेकिन ऑक्सीजन का परिवहन कौन करता है? तो ऑक्सीजन का परिवहन आरबीसी में पाए जाने वाला हीमोग्लोबिन के द्वारा किया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा युग्म गलत सुमेलित है? तो चलिए देखते हैं कौन सा युग्म गलत सुमेलित है। पहला है एपीकल्चर। एपीकल्चर में मधुमक्खी का पालन होता है, ये बिल्कुल सही है। दूसरा है पीसी कल्चर। पीसी कल्चर में मत्स्य पालन होता है, ये भी सही है। सेरीकल्चर में रेशम की कीट का पालन होता है, ये भी सही है। सिल्वीकल्चर में पेड़ पौधे की देखभाल और संरक्षण या संवर्धन किया जाता है, तो ये गलत हो जाएगा। दोस्तों सिल्वीकल्चर में छिपकली का अध्ययन नहीं किया जाता, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जेलीफिश किस संघ का एक उदाहरण है? दोस्तों जेलीफिश सिलेंट्रेटा संघ से संबंधित है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सिलेंट्रेटा। अगला प्रश्न है, 1923 ईस्वी का झंडा सत्याग्रह या ध्वज सत्याग्रह किस शहर में आयोजित किया गया था? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, नागपुर में। दोस्तों नागपुर में झंडा सत्याग्रह संपन्न हुआ था, लेकिन शुरुआत जबलपुर से हुआ था और इसके नेतृत्व करता थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यसभा के लिए राज्यों व संघ राज्य क्षेत्रों में सीटों का आवंटन का वर्णन किया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चौथी, चौथी अनुसूची में संघ राज्य क्षेत्र के सीटों का आवंटन किया गया है। पहली अनुसूची में भारत के संघ और राज्य क्षेत्र का वर्णन किया गया है। दूसरी में संसद के वेतन और सांसद, सॉरी, सांसद के वेतन और भत्ते को भत्ते की चर्चा की गई है दूसरी अनुसूची में। सातवीं अनुसूची में शक्ति का बंटवारा किया गया है, संघ शक्ति, राज्य शक्ति और समवर्ती सूची के रूप में। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में भाग चार क में कब शामिल किया गया है? तो दोस्तों भारतीय संविधान में भाग चार के क को 1976 ईस्वी में बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। भाग चार के क में क्या है? तो मूल कर्तव्य की बात की गई है। अगला प्रश्न है, संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगा और वह इसका प्रयोग संविधान के अनुसार स्वयं या अपने अधीनस्थ के द्वारा करेंगे, इसका उल्लेख है। दोस्तों इसका उल्लेख अनुच्छेद तिरपन में कहा गया है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अनुच्छेद बावन की बात करें तो दोस्तों अनुच्छेद बावन में कहा गया है कि भारत में एक राष्ट्रपति होगा और अनुच्छेद इक्यावन में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की बात कही गई है, जबकि अनुच्छेद चौवन में राष्ट्रपति के चुनाव से जुड़ी सारी जानकारियां दी गई है। अगला प्रश्न है कि संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा मतदान करने की न्यूनतम उम्र सीमा 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इकसठवां संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा, जो कि 1988 ईस्वी में हुआ था। कब? 1988 ईस्वी में इकसठवां संविधान संशोधन अधिनियम हुआ था, जिसमें वोट देने की उम्र सीमा को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया और इसे अनुच्छेद आर्टिकल 326 में जोड़ दिया गया। अगला प्रश्न है, संविधान का कौन सा अनुच्छेद अंतर्राज्यीय जल विवादों के न्याय निर्णय से संबंधित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अनुच्छेद दो सौ बासठ अंतर्राज्यीय जल विवादों और उसके न्याय निर्णय से संबंधित है। जबकि अनुच्छेद दो सौ इकसठ की बात करें तो इसमें सार्वजनिक कार्य अभिलेख न्यायिक कार्यवाही की बात कही गई है। और अनुच्छेद दो में राष्ट्रपति द्वारा आवश्यकता महसूस होने पर एक परिषद की स्थापना करने की बात कही गई है। और अनुच्छेद तीन सौ पैंसठ पैंसठ में कहा गया है कि कानून के बिना कोई भी कर ना तो ले सकता है और ना ही वसूल सकता है, ना लगा सकता है। ठीक है, ये कहा गया अनुच्छेद तीन सौ दो सौ पैंसठ में। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अनुच्छेद दो सौ बासठ। अगला प्रश्न है, बाह्य आक्रमण के आधार पर देश में अब तक कुल कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा किया गया है? वैसे तो दोस्तों भारत में टोटल तीन बार राष्ट्रपति शासन लगा है, राष्ट्रीय आपातकाल घोषित हुआ है, लेकिन क्या कह रहा है इसमें कि बाह्य आक्रमण के आधार पर, तो बाह्य आक्रमण के आधार पर दो बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा हुई है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। पहली बार जब भारत और चीन के बीच उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में युद्ध हुआ था, उस समय राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा हुई थी। और दूसरी बार उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में जब भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था, उस समय राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की गई थी। और तीसरी बार जो लगाया गया था वो आंतरिक अशांति की वजह से इंदिरा गांधी जी ने लगाया था। ठीक है, अगला प्रश्न है, सर्वप्रथम राष्ट्रपति शासन का प्रयोग निम्नलिखित में से किस राज्य में किया गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पंजाब में सबसे पहले राष्ट्रपति शासन का प्रयोग किया गया था। और कब किया गया था? तो यह बीस जून, बीस जून उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी को किया गया था। और इसका कारण था कांग्रेस में अंदरूनी कलह, यानी कांग्रेस के अंदर अंदरूनी झगड़ा झंझट जो भी हुआ होगा उसकी वजह से पंजाब में पहली बार राष्ट्रपति शासन को लगाया गया था। अगला प्रश्न है, राज्यसभा के सभापति का चुनाव करते हैं। तो दोस्तों राज्यसभा के सभापति का चुनाव राष्ट्रपति के सभापति के रूप में नहीं होता है, बल्कि उपराष्ट्रपति के रूप में होता है और उपराष्ट्रपति ही राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष होते हैं। तो राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के चुनाव में लोकसभा और राज्यसभा के सभी सदस्य चुनाव में भाग लेते हैं। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, लोकसभा एवं राज्यसभा के सभी सब सदस्य। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद शिक्षण संस्थानों में धार्मिक शिक्षा एवं धार्मिक उपासना में उपस्थित होने से स्वतंत्रता प्रदान करता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा अनुच्छेद 28। अनुच्छेद 25 की बात करें दोस्तों, अनुच्छेद 25 में धर्म की आज़ादी का अधिकार दिया गया है। अनुच्छेद 26 में धार्मिक मामलों के प्रबंधन की आज़ादी दी गई है, जबकि अनुच्छेद 27 में धार्मिक प्रचार के लिए करों की स्वतंत्रता दी गई है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ऑपरेशन ग्रीन मिशन का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोस्तों, टमाटर, प्याज और आलू उत्पादन में वृद्धि से संबंधित है ऑपरेशन ग्रीन मिशन। दोस्तों इसमें टॉप यानी कि टमाटो, ओनियन और पोटैटो फसलों की उपलब्धता सुनिश्चित करता है। अगला प्रश्न है, लिंग असमानता सूचकांक को मानव विकास रिपोर्ट में किस वर्ष शामिल किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 2010 ईस्वी में लिंग असमानता सूचकांक को मानव विकास रिपोर्ट के अंतर्गत शामिल किया गया था। दोस्तों मानव विकास रिपोर्ट जारी कौन करता है? तो इसे यूएनडीपी के द्वारा जारी किया जाता है और वर्तमान में भारत का जो रैंक है मानव विकास रिपोर्ट में वो है एक सौ चौंतीसवां। अगला प्रश्न है, प्रथम पंचवर्षीय योजना निम्नलिखित में से किस मॉडल पर आधारित था? दोस्तों प्रथम पंचवर्षीय योजना हेरोल्ड डोमर मॉडल पर आधारित था। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। यह उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर छप्पन ईस्वी तक चला था प्रथम पंचवर्षीय योजना। और दोस्तों इसका प्रारूप किसने तैयार किया था? तो इसका प्रारूप तैयार करने वाले थे के एन राज। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस उपकरण का प्रयोग बृहद स्तर पर मौद्रिक नीति के रूप में किया जाता है? तो बृहद स्तर पर मौद्रिक नीति के रूप में खुले बाजार की प्रक्रिया का प्रयोग किया जाता है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, नाबार्ड के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चलिए देखते हैं। पहला है, नाबार्ड का गठन उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में हुआ था, तो ये बिल्कुल सही है दोस्तों। नाबार्ड का गठन 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में हुआ था और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। दूसरा है, नाबार्ड केवल कृषि क्षेत्र को साख सुविधा प्रदान करता है, तो ये गलत हो जाएगा दोस्तों। नाबार्ड कृषि क्षेत्र के साथ साथ ग्रामीण विकास बैंक को भी सुविधा प्रदान करता है। तो पहला तो सत्य है और दूसरा असत्य है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, केवल एक सत्य है। अगला प्रश्न है, G A A R general anti avoidance rules का संबंध निम्न में से किससे है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कराधान प्रणाली से संबंधित है। अगला प्रश्न है, मिश्रित खेती की प्रमुख विशेषता निम्नलिखित में से कौन सी है? दोस्तों, मिश्रित खेती वैसी खेती होती है जिसमें फसल के साथ साथ पशुपालन भी किया जाता है, यानी खेती के साथ साथ पशुपालन भी करते हैं। जैसे कि आप पोल्ट्री देखे होंगे, मुर्गा फार्म, वो हो गया, या मछली पालन करते हैं लोग, खेती भी करते हैं, उसमें मछली पालन भी करते हैं, तो वो सारी चीज़ें जो है वो मिश्रित खेती के अंतर्गत आती है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पशुओं का पालन और फसलों की एक साथ खेती। अगला प्रश्न है, भारतीय जनगणना 2011 के अनुसार बिहार में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत क्या है? तो दोस्तों, बिहार में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत जो है वो है अट्ठासी दशमलव सात एक प्रतिशत। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। जबकि शहरी जनसंख्या कितना है? तो शहरी जनसंख्या ग्यारह दशमलव दो नौ प्रतिशत है। लेकिन पूरे भारत की बात करें तो दोस्तों पूरे भारत में शहरी जनसंख्या है इकतीस दशमलव एक छः प्रतिशत। ठीक है, अगला प्रश्न है, इजराइल के साथ सीमा साझा करता है। दोस्तों इजराइल के साथ कौन-कौन सीमा साझा करता है? तो लेबनान, सीरिया, जॉर्डन, मिस्र, ये इजराइल के साथ सीमा साझा करता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, लेबनान, सीरिया, जॉर्डन और मिस्र। अगला प्रश्न है, डोडा बेटा चोटी निम्नलिखित में से किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? तो दोस्तों डोडा बेटा चोटी यह नीलगिरी पर्वत पर स्थित है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है डोडा बेटा चोटी। अन्नामलई पहाड़ी यह पूर्वी घाट में स्थित है। दोस्तों पूर्वी घाट की एक पर्वत श्रृंखला है अन्ना अन्नामलई, जिसकी सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुडी। इलायची की पहाड़ी जिसे कार्डेमम की पहाड़ी भी कहते हैं, ये भी दोस्तों पश्चिमी घाट का पहाड़ी है। नल्लामला पहाड़ी, दोस्तों नल्लामाला पहाड़ी यह पूर्वी घाट का एक पहाड़ी श्रृंखला है। अगला प्रश्न और आज के सेशन का लास्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा स्प्रेडशीट का एक उदाहरण है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल क्या होता क्या है? तो यह एक कंप्यूटर प्रोग्राम है जिसका उपयोग डेटा को व्यवस्थित या संग्रहित या फिर विश्लेषण के लिए प्रयोग में लाया जाता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। हमारा आज का सेशन यहीं तक था। वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा। इस वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद।